दोस्तों, refrigerator यूनिट पर ढूँढने वाला जो चीज़ है वो है इसका लीकेज। हम लोगों को पता नहीं चलता, कभी सिस्टम पर micro leakage हो जाता है कंडेंसर में या तो इवेपोरेटर कॉइल में, जो आसानी से पता नहीं चलता, काफ़ी लॉन्ग टाइम होता है ये। तो इसके लिए आप कंडेंसर और इवेपोरेटर कॉइल को अलग-अलग मीटर से अलग-अलग करके पार्ट करके आप प्रेशर देकर रखिए नाइट्रोजन के द्वारा, और बहत्तर घंटे के लिए इसको होल्ड कीजिए। उसके बाद देखिए कि कहाँ से प्रेशर करता है, कंडेंसर या इवेपोरेटर कॉइल जो भी हो उसको चेंज कर दीजिए, यही इसका सॉल्यूशन होता है। और दोस्तों, अगर लीकेज पता चल जाता है, दिखाई देता है, तो उसको सोल्डरिंग भी कर सकते हैं।